Hnbumu Bsc Nursing GNM Anm Paramedical entrance exam session 2023। Already आप तमाम स्टूडेंट को पता था कि जो रिजल्ट है आपका, जो कल डेट चले जा चुकी है 8 तारीख को यहाँ पे पब्लिश होना था, लेकिन किसी कारणवश यूनिवर्सिटी ने अभी तक आपका जो रिजल्ट है काउंसलिंग का, फर्स्ट काउंसलिंग का रिजल्ट यहाँ पे पब्लिश नहीं किया है। क्या चांसेस है, कब तक आने के चांसेस है, ये सारी चीज़ें मैं आज की वीडियो में डिस्कस करूंगा। साथ ही साथ सेकंड काउंसलिंग के रिगार्डिंग भी मैं इसी वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस होने वाली स्टूडेंट, वीडियोस को पूरा देखा करो स्टूडेंट। मैं बार बार आपको कहता हूँ और ध्यान देना स्टूडेंट, मैंने आपको पहले ही कहा था कि Update With nabu के अलावा आपको काउंसलिंग का हर अपडेट कोई प्रोवाइड नहीं करेगा। I hope अब वो चीज़ें जो मैंने पहले कही थी वो अब आपको समझ में आ चुकी होगी। सबसे पहले बात करते हैं स्टूडेंट, जब नॉर्मली मैंने जैसे कल कहा था कि नर्सिंग पैरामेडिकल काउंसलिंग 2023 पे जब हम नॉर्मली क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे फ़िलहाल जैसे मैंने कहा था कि शेड्यूल के बगल में यहाँ पे ऑप्शन आएगा फर्स्ट काउंसलिंग रिजल्ट। तो फ़िलहाल अभी तक आपका कोई भी रिजल्ट यहाँ पे पब्लिश नहीं हुआ है। चांसेज यही है स्टूडेंट आज पब्लिश हो जाए। प्रीवियस ईयर में जो स्टूडेंट मेरे साथ ऐड होंगे या जिन्होंने दोबारा से पेपर दिया होगा उन स्टूडेंट को पता होगा पिछले साल भी यही हुआ था। फर्स्ट काउंसलिंग का जो रिजल्ट था उसमें डिले हुआ था 1 से लेकर 2 दिन में। मैं भी आज रिजल्ट आने के 100% चांसेस है। अगर आज रिजल्ट नहीं आता किसी कारणवश, देखो स्टूडेंट कुछ कहानी जाता, मैंने यूनिवर्सिटी से कॉन्टैक्ट किया था लेकिन उन्होंने मेरी कॉल रिसीव नहीं की है। फिर भी मैं आपको बताना चाहूँगा स्टूडेंट, 12 बजे तक का वेट कर लो, आज का वेट कर लो। अगर आज आपका रिजल्ट पब्लिश नहीं होता है तो 100% आपका रिजल्ट संडे को पब्लिश होगा, क्योंकि स्टूडेंट मंडे से आपका जो यहाँ पे एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। देखना ये होगा कि यूनिवर्सिटी कब तक आपका रिजल्ट यहाँ पे प्रोवाइड करती है। एक चीज़ ध्यान देना स्टूडेंट, यहाँ पे डेट जो लास्ट डेट ऑफ एडमिशन 13 तक लिखा हुआ है, वो बढ़ भी सकती है ना भी बढ़ सकती है, ये टोटली डिपेंड यूनिवर्सिटी पे करता है। जहाँ तक मुझे चांसेस लग रहा है आपकी लास्ट डेट ऑफ एडमिशन अगर आपका रिजल्ट कल पब्लिश होता है या आज शाम तक पब्लिश होता है तो 100% चांसेस है जो लास्ट डेट ऑफ एडमिशन है वो बढ़ के आएगी। आपके जब अलॉटमेंट लेटर पब्लिश होगा वहाँ पे वो डेट मेंशन की होगी, मैं उसके रिगार्डिंग भी आपको वीडियोस प्रोवाइड कर दूंगा। तो यही चीज़ें करते हैं स्टूडेंट, जब भी मैं कोई वीडियोस प्रोवाइड करता हूँ तो पूरी देखा करो, आपके ही उसमें बेनिफिट होता है। अब ध्यान देना स्टूडेंट, जिन स्टूडेंट को फर्स्ट काउंसलिंग में कॉलेजेस अलॉटेड नहीं होगा वो स्टूडेंट सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आपको कोई भी फीस देनी नहीं होगी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you.